पिछले सीजन पुनेरी पलटन की टीम ने कुल तेरह खिलाड़ियों को रिटेन किया था। सिमिलरली जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम ने बारह खिलाड़ियों को ऑक्शन से पहले रिटेन किया था। अब आप बताओ, इन दोनों टीम के पर्स बैलेंस में कितने का फर्क होगा? 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख या 1 करोड़? अगर आपको लगता है कि इनमें से कोई एक सही जवाब है तो आप बिल्कुल गलत हो। सही जवाब है 1.93 करोड़, लगभग 2 करोड़ का फर्क आखिर कैसे? मुझे उम्मीद है कि कुछ ऐसे kabaddi फैंस होंगे जिन्हें इसकी वजह पता है। इसकी असली वजह है डिफरेंट टाइप ऑफ रिटेंशंस। इस पिक्चर को देखिए जहां पे दोनों टीम्स के जो Retention है उसको ब्रेक डाउन किया गया है। पुनेरी पलटन की टीम ने दो एलीट प्लेयर्स को रिटेन किया, पांच आरवाईपीस थे, दो Existing NYPs थे एंड चार नॉमिनेटेड NYPs थे। वहीं पे जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम में छह एलीट प्लेयर्स रिटेन थे, आरवाईपी एक भी नहीं था, Existing NYP चार थे एंड नॉमिनेटेड NYPs दो थे। तो आपको डिफरेंस आरवाईपी में देखने को मिल रहा है, आपको डिफरेंस एलीट प्लेयर्स में ज्यादा देखने को मिल रहा है, नॉमिनेटेड NYPs में ज्यादा देखने को मिल रहा है, जिसके कारण दोनों ही टीम्स के पर्स बैलेंस में इतना बड़ा गैप हुआ है। एंड आखिर क्या होता है elite retain player, RYP, existing NYPs and nominated NYP, यही हम समझने वाले इस वीडियो में। एंड साथ ही साथ pro kabaddi का किस तरीके से Retention Process होता है, आइए समझते हैं इस वीडियो में। मान लो कि आप एक kabaddi प्लेयर हो, आपको pro kabaddi में खेलना है एंड pro kabaddi में जाने के दो तरीके हैं। सबसे पहले कि जो टीम्स के ट्रायल्स कंडक्ट होते हैं उसमें जाइए, उसमें हिस्सा लीजिए एंड अगर आपको कोचेस ने सिलेक्ट कर लिया तो आप डायरेक्टली pro kabaddi खेल सकते हो, या फिर लोकल टूर्नामेंट में आप काफ़ी अच्छा खेल रहे हो, टीम यहाँ पे आपको स्काउट कर रही है एंड आपको सिलेक्ट कर लेती है एंड आपको साइन कर लेती है। ये पहला तरीका है। दूसरा रास्ता ये है कि आप pro kabaddi के ऑक्शन में नाम डालो एंड कोई टीम इंटरेस्टेड होगी तो आपको ऑक्शन से पिक कर लेगी एंड आप इस तरीके से भी pro kabaddi खेल सकते हो। बात करते हैं पहले रास्ते के बारे में। पहला रास्ता वो कि जो टीम है वो यहाँ पे आपको साइन कर रहे एंड मान लो कि आपको टीम ने साइन कर लिया एंड जो साइनिंग होता है pro kabaddi में दो साल का कॉन्ट्रैक्ट होता है एंड जब आप पहले साल जो टीम की तरफ से खेलोगे, आप खेलोगे as a nominated NYP. First year आप एज अ नॉमिनेटेड NYP खेलने वाले हो। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पे दो साल का होता है, तो सेकंड ईयर भी आप उसी टीम से दोबारा खेलने वाले हो। एंड जब आप सेकंड ईयर खेलोगे तो आप Existing NYP के तौर पे pro kabaddi में रिटेन होने वाले हो एंड सेकंड ईयर इस तरीके से होगा। अब ये भी मान लो कि आपने काफ़ी अच्छा खेला दोनों साल, जैसे कि नरेंद्र कंडोला काफ़ी अच्छा खेले थे एंड टीम चाहती है कि आप फिर से रिटेन हो, तो थर्ड ईयर जब आप उसी टीम से दोबारा खेलोगे, जब आप रिटेन होगे तो आप रिटेन होगे as a retain young player, जिसका शॉर्ट फॉर्म है RYP।
तो थर्ड ईयर आप RYP खेलोगे। एंड जितना पता चला कि RYP का जब फिर से कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू होता है तो तीन साल का रिन्यू होता है। इस पे क्लियर ऑफिशियली कुछ पब्लिकली बताया नहीं गया, लेकिन तीन साल का शायद से कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो थर्ड ईयर आप एज अ RYP रिटेन हो गए। चौथे साल भी अगर आपको उसी फ्रेंचाइज ने रिटेन किया तो फोर्थ ईयर भी आप एज अ RYP रिटेन होने वाले हो। पांचवें साल भी अगर फ्रेंचाइज ने आपको दोबारा से रिटेन किया तो आप एज अ RYP रिटेन होने वाले हो। तो ये पाँच साल का जो जर्नी है वो एज अ NYP आप करने वाले हो। पहला साल nominated NYP, second year existing NYP, third year RYP, चौथा एंड पांचवा साल भी आप एज अ RYP ही रिटेन होने वाले हो। सिर्फ एक ही ऐसा केस है जिसमें पांचवें ईयर में RYP एक खिलाड़ी रिटेन नहीं हुआ था, नीतीश कुमार। सीजन फाइव में यूपी योद्धास की टीम ने इनको साइन किया था, तो सीजन पांच सीजन छह का कॉन्ट्रैक्ट था। सीजन सात में इनका कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू हुआ एंड सीजन सात एंड सीजन आठ में एज अ RYP इनको रिटेन किया गया। लेकिन जब सीजन नौ में रिटेन हुए तो एज अ इलीट प्लेयर इनको रिटेन किया गया। तो फिफ्थ ईयर में एज अ इलीट प्लेयर कैसे रिटेन हो गए ये अभी भी कंफ्यूजन है। शायद से उस समय वो NYP का सिस्टम नहीं था, ये जो NYP वाला कॉन्ट्रैक्ट वाला सिस्टम है वो यहाँ पे सीजन आठ से हमें देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से ये एक वजह हो सकता है कि नितेश कुमार सीजन नाइन में as a elite player retain हुए। तो ये साइड रखिए, जो मैंने आपको पांच साल का स्ट्रक्चर बताया है, इसी तरीके से pro kabaddi में NYP का जर्नी होता है। अब यहाँ पे दूसरे रास्ते के बारे में बात करते हैं। दूसरा रास्ता क्या कि आप अपना जो नाम है वो यहाँ पे ऑक्शन में डालोगे। अनफॉर्चुनेटली किसी टीम ने आपको खरीद लिया एंड आप उस टीम की तरफ से खेलोगे, एंड जब आप अगले साल फिर से उस टीम में अगर रिटेन होते हो तो आप as a elite player retain होने वाले हो। सिंपल से यही सिस्टम है, इलीट प्लेयर में वही प्लेयर होते हैं जो ऑक्शन में होते हैं। अब इससे एक क्वेश्चन और रेज होता है कि जो NYP प्लेयर है, मान लो कि वो टीम उसको छोड़ती नहीं है, तो क्या वो इलीट प्लेयर कभी बनेगा कि नहीं बनेगा? आंसर है यस, वो खिलाड़ी एलीट कैटेगरी में जाने वाला है। कैसे जाएगा? जो चार्ट मैंने आपको एक्सप्लेन किया, आप फिर से देखिए, first year nominated NYP and पांच साल तक आप RYP ही रिटेन होने वाले हो। सिक्स्थ ईयर अगर उसी फ्रेंचाइज ने दोबारा उस खिलाड़ी को रिटेन किया तो आप as a elite player retain होने वाले हो। तो जो खिलाड़ी ऑक्शन में नहीं जाता है सिक्स्थ ईयर में वो एलीट प्लेयर में चला जाएगा, एंड जो खिलाड़ी एक बार ऑक्शन का हिस्सा बन जाता है वो ऑटोमेटिकली एलीट प्लेयर बन जाता है। तो यही फंडा था existing NYPs, RYP, elite players, nominated NYP, जो मैंने आपको इन सिंपल वर्ड्स एक्सप्लेन कर दिया। अब बढ़ते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ जो कि है रिकैटेगराइज प्लेयर्स। क्या होता है रिकैटेगराइज प्लेयर्स एंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिससे आपको आगे आ, समझने में आसानी होगा। स्पेशली जब इलीट प्लेयर्स है उनके लिए रिकैटेगराइज प्लेयर्स का जो कैटेगरी है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे कि आपको पता है कि थ्री टाइप्स के प्लेयर्स होते हैं kabaddi में, एक होता है रेडर, दूसरा होता है डिफेंडर एंड तीसरा होता है ऑलराउंडर, जो कि रेडर एंड डिफेंडर का मिश्रण, वो रेडिंग भी कर लेता है एंड डिफेंस भी अच्छे तरीके से कर लेता है। तो जो तीनों टाइप्स के प्लेयर्स है उनको कैटेगरी दिया जाता है। इसे आप टैग की तरह भी समझ सकते हो, गोल्ड, सिल्वर, ब्रोंज। तो कैटेगरी ए गोल्ड कैटेगरी में है, कैटेगरी बी सिल्वर आप मान सकते हो एंड कैटेगरी सी, ये तीन कैटेगरी में प्लेयर्स को छाटा जाता है। ऑक्शन से पहले pkl हर बार एक रिकैटेगराइज प्लेयर लिस्ट अनाउंस करता है सभी बारह टीमों के। कौन से प्लेयर को किस कैटेगरी में डालना है ये कैसे डिसाइड किया जाता है, ये भी सवाल उठेगा आप सभी के मन में। तो ये इसका सिंपल आंसर है, पिछले सीजन के परफॉर्मेंस के बेसिस पे प्लेयर को कैटेगरी फिर से दिया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, पवन कुमार सहरावत जो कि कैटेगरी बी में थे pro kabaddi सीजन 10 में, काफ़ी अच्छा खेले सीजन 10 में एंड ज़्यादा चांसेस है कि इस बार का pkl 11 का रिकैटेगराइज प्लेयर लिस्ट जब आएगा तो उनको कैटेगरी ए में प्रमोट किया जाएगा। तो कैटेगरी ए प्लेयर्स के लिए दो ही सिनेरियो होता है कि वो कैटेगरी ए से कैटेगरी ए में ही रहे या फिर कैटेगरी ए से वो गिर के कैटेगरी बी में जा सकते हैं। हाईएस्ट लेवल कैटेगरी ए है and down level category D है, लेकिन रिकैटेगराइज में कैटेगरी सी तक ही प्लेयर्स को यहाँ पे डिवाइड किया जाता है। एंड मैं आपको बता दूं, लास्ट ईयर जब रिकैटेगराइज प्लेयर लिस्ट जैसे ही आया था वो मैंने आपको अपने TELEGRAM चैनल पर सबसे पहले इन्फॉर्म कर दिया था एंड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो भी मैंने आपको अच्छे से TELEGRAM पे समझा दिया था। एंड pro kabaddi season 11 का ऑक्शन अब बहुत ही ज्यादा करीब है, तो कभी भी ऑर्गेनाइजर्स pkl 11 का रिकैटेगराइज प्लेयर लिस्ट अनाउंस कर सकते हैं एंड जैसी वो आएगा वो मैं आप सभी के साथ सबसे पहले शेयर कर देने वाला हूं। तो TELEGRAM चैनल को आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, pro kabaddi के हर एक अपडेट सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे। एंड अगर आप ये वीडियो ऑक्शन के समय देख रहे हो, ऑक्शन के बाद देख रहे हो, तब तो और अपडेट्स आने वाले, तो वो भी अपडेट सबसे पहले आपको बता देने वाला हूं। तो अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन कीजिए एंड जो लिंक आपको दिख रहा होगा उस पर क्लिक कीजिए एंड फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। या फिर दूसरा तरीका, आप TELEGRAM पे जाइए, सर्च बार में at the rate sports news seven search कीजिए एंड फटाफट TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो। फाइनली अब हम आ चुके हैं Retention Policy की तरफ। किस तरीके का Retention Policy होने वाला है। पिछले तीन सीजन की बात की जाए तो पिछले तीन सीजन में Retention Policy में कुछ भी चेंजेस हमें देखने को नहीं मिला है। जो टीम है वो यहाँ पे मैक्सिमम छह प्लेयर्स को रिटेन कर सकती है अंडर इलीट कैटेगरी। जो टीम है वो यहाँ पे मैक्सिमम छह प्लेयर्स को रिटेन कर सकती है अंडर RYP कैटेगरी। एंड जो Existing NYPs है वो तो ऑटोमेटिक डिसाइड हो जाता है कि जो नॉमिनेटेड NYPs थे, यानी कि जो प्लेयर्स को साइन किया था वो next year automatic existing NYP में साइन हो जाते हैं या फिर रिटेन हो जाते हैं, वो तो दो साल का कॉन्ट्रैक्ट होता है। कुछ ही रेयर केस में हमें देखने को मिलता है कि कुछ प्लेयर्स का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पे टूटता है। प्लेयर्स जब रूल के खिलाफ एक्टिविटीज करते हैं तो जो कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पे टीम को तोड़ना पड़ता है, तो इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करते। तो तीन टाइप्स के Retention होते हैं pro kabaddi में, इलीट प्लेयर्स का Retention, RYP का Retention एंड एक Existing NYPs जो पहले ही डिसाइड हो जाते हैं या फिर पहले ही हमें पता चल जाता है कि कौन Existing NYP में रिटेन होने वाला है। तो अभी फिलहाल कोई भी चेंजेस Retention Policy में देखने को नहीं मिला है pro kabaddi season 8 से। एंड अब देखते हैं कि इस बार जो ये क्वांटिटी है वो यहाँ पे इंक्रीज होता है या फिर डिक्रीज होता है, लेकिन चांसेस ज़्यादा हाई है कि इसी टाइप का Retention Policy हमें pro kabaddi season 11 में भी देखने को मिल जाएगा। सो गाइस एक और चीज यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप में से मोस्ट ऑफ द फैंस यहाँ पे क्रिकेट के भी फैंस हो गए, आईपीएल फैंस हो गए। जैसे कि मैं आईपीएल का बहुत ही बड़ा लवर हूँ, मैं आईपीएल को अच्छे तरीके से फॉलो कर रहा हूँ and most of the kabaddi fans भी आईपीएल को देखते हैं। कल का मैच एंड परसों का मुकाबला काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग था। कल का मुकाबला राजस्थान रॉयल्स की टीम जीती एंड उससे पहले पंजाब किंग्स की टीम ने वो मुकाबला जीता था। एंड जिस तरीके से यहाँ पे प्रेडिक्शन हुए हैं, चाहे वो बात हो पंजाब किंग्स कोलकाता नाइट राइडर्स वाला मुकाबले की या फिर कल का राजस्थान रॉयल्स का मुकाबला था, तो वो प्रेडिक्शन आपको Raja cricket analyst Telegram channel पे देखने को मिल गया टॉस से पहले ही। एंड ऐसी और प्रेडिक्शन के लिए आप Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे आपको टॉस प्रेडिक्शन, मैचेस के प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री एंड काफी अच्छे एक्यूरेसी के साथ प्रेडिक्ट किया जा रहा है। तो आपने अभी तक चेकआउट नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देने वाला हूं उस टेलीग्राम चैनल का, फटाफट चेकआउट कर लीजिए। अभी तक आपने चेक नहीं किया है, बिल्कुल फ्री में आप उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं Salary of Retained Players का। जो रिटेन प्लेयर्स होते हैं उनका सैलरी किस तरीके से यहाँ पे डिसाइड होता है। सबसे पहले बात करते हैं साइनिंग प्लेयर्स के बारे में। जो खिलाड़ी साइन होते हैं उनका सैलरी कितना होता है। ये जो प्राइस है वो यहाँ पे पिछले सीजन से बदलते आ रहा है। pro kabaddi season 9 में जो भी खिलाड़ी साइन हुए थे उनको 8.78 लाख रुपीस मिला था। pro kabaddi season 10 में ये इंक्रीज हुआ, 9.66 लाख दिया गया है, 88,000 का यहाँ पे इंक्रीजमेंट हमें देखने को मिला। एंड सुनने को मिल रहा है कि pro kabaddi season 11 में भी ये बढ़ने वाला है, 10 लाख 11 लाख जा सकता है। अब जितना भी हो, जो प्राइस है साइनिंग NYPs का वो यहाँ पे फिक्स होता है। अब बात करते हैं Existing NYPs के बारे में। पहले साल तो आपका प्राइस फिक्स होता है, सेकंड ईयर क्या फिक्स होता है? नहीं, पिछले साल से 15% का इंक्रीजमेंट हमें देखने को मिलता है। एग्जैक्टली 15% आप नहीं कह सकते हो, लेकिन हाँ पिछले साल से जो प्राइस होता है वो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे उस खिलाड़ी को दिया जाता है। एंड इसी के साथ अब रिटेन यंग प्लेयर के बारे में बात करते हैं, RYP के बारे में बात करते हैं, तो RYP में जो भी खिलाड़ी रिटेन होते हैं उसमें मेन फैक्टर कैटेगरी है। वो खिलाड़ी क्या कैटेगरी ए का है, कैटेगरी बी का है या फिर कैटेगरी सी का है। अगर आप कैटेगरी ए के प्लेयर हो एंड आपने काफी अच्छा खेला तो आपको 1 करोड़ भी मिल सकता है। नवीन कुमार का एग्जाम्पल लेते हैं, सीजन 9 में रिटेन हुए थे दबंग दिल्ली के द्वारा, एक करोड़ इनको Retention प्राइस मिला था एंड उस समय अंडर RYP रिटेन हुए थे। तो ये फर्क नहीं पड़ता है कि आप RYP में रिटेन हो, अगर आप कैटेगरी ए में हो, आपका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है तो आपको एक करोड़ तक भी दिया जा सकता है। तो इसमें आप कह सकते हो कि जो RYP का सैलरी सिस्टम हो यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, कभी परसेंटेज भी अप्लाई होता है, कभी प्लेयर भी डिमांड कर सकते हैं कि इतना ज़्यादा अमाउंट मुझे चाहिए तभी मैं रिटेन होगा, एंड कभी कभी प्राइस भी ड्रॉप होता है अगर आपका कैटेगरी डाउन हुआ या फिर आपका परफॉर्मेंस डाउन हुआ तो जो टीम है वो यहाँ पे आपको कम पैसे भी दे सकती है रिटेन होने का। And last but not the least elite players के बारे में बात करते हैं। इलीट प्लेयर्स का Retention सैलरी तो आपको पता ही होगा कि पंद्रह परसेंट इंक्रीज कर दिया जाता है, सिंपल यही खत्म हो गया। नहीं, हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं है, कभी कभी यहाँ पे ये फिफ्टीन परसेंट का जो सिस्टम है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं होता है। जब भी प्लेयर का कैटेगरी डाउन होता है, जैसे कि कोई खिलाड़ी कैटेगरी ए में था एंड डाउन होकर अब कैटेगरी बी में आ चुका है या फिर कैटेगरी सी में आ चुका है, तो पंद्रह परसेंट अप्लाई नहीं होता है। पवन सहरावत का एग्जाम्पल ले लेते हैं, PKL 9 के ऑक्शन में तमिल थलाइवास की टीम ने इनको 2.26 करोड़ में खरीदा था एंड अगले साल अगर तमिल थलाइवास की टीम इनको रिटेन करती तो क्या अढ़ाई करोड़ देती? बिल्कुल नहीं। हमें पता चला कि उस समय पवन सहरावत का Retention सैलरी 37.2 लाख यानी कि सैंतीस अड़तीस लाख था। तो चाहते तो पवन सहरावत रिटेन हो सकते थे इतने अमाउंट के अंडर, लेकिन पवन सहरावत रिटेन नहीं हुए। तो अगर आपका कैटेगरी डाउन हुआ तो आपका पैसा भी डाउन होगा। हर बार ये पंद्रह परसेंट का जो फंडा है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं होता है। सो वंस अगेन यहाँ पे मैं इसमें भी कहना चाहता हूँ, जैसे RYP का सैलरी सिस्टम कॉम्प्लेक्स है, वैसे इलीट प्लेयर्स का भी जो सैलरी सिस्टम है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। pro kabaddi कभी भी पब्लिकली अच्छे तरीके से क्लियर नहीं किया है कि हर बार क्या अप्लाई होता है। तो ये है कि हर बार पंद्रह परसेंट अप्लाई नहीं होता है। अगर आपका कैटेगरी वैसा ही रहा तो ये अप्लाई होगा, अगर आपका कैटेगरी डाउन हुआ तो ये अप्लाई नहीं होगा। ओके, सो उम्मीद है कि आप सभी को pkl का Retention फंक्शन अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अगर इस बार के सीजन के Retention Policy में कुछ भी चेंजेस होते हैं तो उस पर भी वीडियो आप सभी को जरूर देखने को मिलेगा। वैसे pro kabaddi season 11 का ऑक्शन कब होने वाला है इस पे भी मैंने बात किया है। अभी जो वीडियो आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है उस पे क्लिक कीजिए एंड जान लीजिए। यहां तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं मिलता हूं आप सभी से उसी वीडियो में।